हलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब आप अपने मोबाइल को चार्जिंग में लगाते हैं तो पांच एसी गलतियां करते हैं जिनकी वज़़े से आपका फोन फराब हो जाता है या फिर आपके फोन के वेटल जल्दी टिस्टाज होने ल ला हूँ इसलिए आपको यह वीडियो लास्त तक पूरा देखना है पहली गलति जो है वो बहुत ज़्यादा लोग करते हैं जी हाँ दोस्तों ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं जिनको जो भी चार्जर मिलता है वे उसी चार्जर में अपना फोन लगा लेते हैं चाए मॉबाइल का ही हेल्थ भी गारते हैं उनका फोन देरे देरे खराब होने लगता हो बेटरी का हेल्थ भी बुरा हो जाता है दोस्तों आप जिस कंपनी का मॉबाइल यूज रहते हैं उसी कंपनी के चार्जर से अपना मॉबाइल चार्जर कीजिए जिससे आपका मॉबाइल भी सही रहेगा वो बेटरी की हेल्ट भी अच्छी बनी रहेगी मान लीजे दोस्तों आपके फोन का चार्ज़ खराब हो गया है या कहीं खो गया है तो कोई बात ने आप दूसरा चार्ज़ खरीद ले लेकिन कोई दूसरी कंपनी का चार्ज़ इस्तिमाल ना करें दूसरी गलती के बारे में बहुत लोग नहीं जानते हैं इसमें आप यह गलती करते हैं आप अपने मुबाइल को बिना स्विच ओप किये या बिना फलाइट मोड ओन की चार्ज़ में लगा देते हैं तो बार्मा लीजियें आप बिना फलाइट मोड ओन कि अपने फ्लाइट मोड ओन कि अपने फ्लाइट मों को चार्ज में लगा देते हैं तो इसे आपके फ्लाइट मोड ऊनकी तो इस इसके साथ बेटरी का यूज भी होगा, इसलिए कभी भी चार्ज में लगे हुए फोन को यूज ना करें, अगर आपको यूज करना है तो चार्ज से हटा कर बाद में फोन को यूज करें, तीसरी गलती आप यह करते हैं कि जब आप अपने फोन को चार्जिंग में लगाते है तो अपने phone का cover नहीं निकालते हैं इससे आप आपका phone overheat होने लगता है और इसका सबसे बुरा effect आपके phone की battery पर पुड़ता है जिससे आपकी battery पराव हो जाती है चार्जर होने की speed कम हो जाती है अगर आप अपने mobile का परावर निकाल कर चार्ज निम्में लगाते हैं तो आपके mobile की battery cool रहेगी और चार्ज भी चल्दी होगी इसलिए हमेशा अपने mobile को परावर निकाल कर रिचार्ज बन रहे चोथी गल्थी दोस्तों बहुत ज़्यादा लोग करते हैं जी हाँ दोस्तों बहुत लोग ये करते हैं कि जब अपने phone को full charge करने के बाद भी charger में लगा कर रखते हैं उन्हें ये नहीं पता कि ऐसा करने से mobile पर इसका क्या effect परता है mobile की battery over full होने लगती है दोस्तों आप कभी भी अपने phone को 90% या 55% से अधिक चार्ज ना करें बहुत लोग 200% यली करते हैं ऐसा करने से battery की life ज़्यादा से ज़्यादा 6-7 महिने में खतम हो जाती है अगर आप भी ऐसा कर रहे हो तो आप अपने phone को बहुत नुक्सान पहुंचा रहे हैं इसलिए कभी 90% 95% से अधिक चार्ज ना करें पांच भी गलती अक्सर बहुत से लोग करते हैं मैंने बहुत से लोगों को ये गलती करते हुए देखा है दोस्तों वो लोग क्या करते हैं उनके पास चार्जर होता है लेकिन वे अपने mobile को चार्जर से चार्ज नहीं करते हैं लेप्टोप या डेस्टोप से USB लगा कर अपने mobile को चार्ज करते हैं लेकिन दोस्तों ऐसा करने से mobile की हेल्थ बहुत ज़्यादा खराब होती है अब बहुत ज़्यादा सलो चार्ज होता है दोस्तों पलीज आप ऐसा मत कीजिए आप मने mobile को mobile के चार्जर से ही चार्ज कीजिए तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये पांचो टिप्स अच्छी लगी होंगी अच्छी लगी तो पलीज मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए पलीज दोस्तों मेरी सेनल को भी सपोर्ट करतो